रफली राइड किया है प्लस कियते हैं पीले राइड के साथ राइड किया हैं तो यह जो बाइक है ना 125 सिग्मेंट में हीरो के तो बहुत सारी बाइक आती थी लेकिन यह जो बाइक लॉंच हुई है ना आने वाले हैं और आज हम आपको इसका सिटी हाइवे सब कुछ में चल करेंगे माइलेट टेस्ट फूल कर दीजे तो करेंगे माइलेट टेस्ट फूल कर दीजे तो गाइस फाइनली आज हमारे पास आ चुकी है 2024 की लेटेस मॉडल हीरो की एक्स्ट्रीम 125 पार जो कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं तो गाइस आज हम इस बाइक को चलाने वाले हैं और आज हम आपको इसका सिटी हाइवे सब कुछ में चला के आपको इसका माइलेट टेस्ट करके दिखाएंगे कि यह जो बाइकन आपको कितना माइलेट देखने को दे देती है क्योंकि इसमें आपको यहां पर देखेंगे इस स्प्रेंट EBT यानि की इंजन बैलेंसिंग टेकनलोजी देखने को बिल जाती है और साथ ही साथ ब्यास फ्रेश्ट इंजर में जाता है तो देखते हैं कि इस इंजन के साथ इसमें आपको कितना माइलेज यह बाइक देती है क्या इसमें आपको माइलेज भी अच्छा दोस्तों वीडियो चलेगे में तरह चलेगे तो प्लीज अपन दर्फ एक लाइक जरू दीजेगा तो चलेगा इस सुरू करते हैं और लेके चलते हैं उससे पहले हम आपको दिखाते हैं इसका मीटर कंसोल तो आप जैसे मीटर कंसोल प्याएंगे तो यहाँ पे देखेंग साथ है 10-3 किलो मटर्ण चली हुई है अब चलते हैं बाइक को स्टार्ट करते हम लेकर चलते हैं हाइवे एक लौसी तर्फ बात यह की थी स्ट्रीम 125 आर और साथ ये साथ आपको बता दें कि 125 सिग्मेंट में हीरो की तो बहुत सारी बाइक आती थी लेकिन ये जो बाइक लॉंच हुई है एक स्पोर्ट सिग्मेंट की बाइक बन जाती है क्योंकि इसका जो कि यहते हैं आपको लुक मिलता है काफी श्पूर्थी दे देखने को बलता है आगर आप लोग रफली राइड करते हैं तो आपको उतना तो नहीं देगा लेकिन हाँ ऐसा भी नहीं मिलेगा माइलेज ठीक ठाक जरूर देखने को बल जाएगा तो देखते हैं कंपनी इसमें क्लेम करती है कि लगबख साथ से चौसर्ट का माइलेज यह बैक आपको आराम से देति हैं और देखते हैं चलाक इस बाइक को क्याः ऩइसाद साथ से सक दोंसर्ट का मालेज मिलेगा क्या उतना माईलेज जैस में जापको और बता दें अब्रे हैं देख बहतरें देखने नकों मिल रही है तो गाइज आप लोगे क्लियर हुजए है कि हम जो बाइक चलाएंगा ना लगबग के कियते हैं 60-70 के स्पीड में चलाएंगे और हाइवे पर पहुशने के बाद थोड़ा सा इसको रफली भी राइड करेंगे तो गाइज फाइनली मैंने इस बाइक को लगबग के केते हैं ट्राफिक में 75 किलो मेटर तक अभी तक चला लिया है मतलब जब मैंने स्टार्ट किया था तो लगबग 73-72 किलो मेटर में सो कर रहा था लेकिन अभी सो कर रहा है 75 किलो मेटर तो लगबग 3 किलो में मैंने जो सुवा का सिस्पिंस उनला खूए तो यहाँ यहां भी अफिर आभाण। लूग बग मैंने इस बाइक को टेन किलो मिटर करेंगेये, उसके बाद हम इसको रिग्जक करेंगे, कि यह बाइक हैं doublet कराने के बाद, कि आपको कितना माईलेज देखने को दे दे रही है और आप लोग यहाँ पर देख पा रहा होंगे कि हम जो बाइक को चला रहा है ऐसानी है कि 20-25-30 के स्पीड में चला के माईलेज अच्छा देने कोसिस कर रहा है जैसा नॉर्मल स्पीड चला जाता है 50-70 के बीच में यह बाइक को राइड कर रहा है 50 से लेकर 65-70 तक में ही राइड कर रहा है तो उसमें आपका जो माईलेज मिलेगा न एक मतलब बेस्ट माईलेज मिल जाता है 50-60 के स्पीड में क्योंकि वो जो होता है न वो इको मूड होता है याशर आपको जैसा हम बार बार बोलते हैं कि किसी बाई को आप लोग राइड कर रहे हैं और आप लोगो अच्छा माइलेज उस से गेन करना है तो बाई को हमेशा कोशिस करिये कि टाइम टू टाइम गेर स्थिप करिये सारवेशिंग कराईए साथी साथ बाइक को कोसिस करिए कि हमेशा एको स्पीड में राइड किया जाए जिसकी मदद से आपको माइलेज एक मतब बहतरी माइलेज देदे वो बाइक तो फाइली मैंने स्पाइड को 87 km राइड का लिए जब मैंने स्टार्ट गया तो लगबग 87 km किलो मेटर यहां पर और मिटर में कर रहा है तो लगबग के तह हैं तो मैंने इस से 13 किलोमेटर या 50 KM राइड कर दिया है आब हैं दाश किलोमेटर और राइड करते हैं पच्चीस किलो मेटर के बाद इसमें हम रिफ्यूल कर आएंगे और कैलकुलेट करके देखेंगे कि ये जो बाई के ना को कितना माईले देखने को देती है तो गाइस फाइली आप लोग यहां पर देख पा रहा है अभी ओडो मेटर में 90 किलोमेटर बाई चल चुकी है तो जो मैंनी स्टार्ट का टरना 73 किलोमेटर चल चल चुकी है अभी 2-3 किलोमेटर और चलाएंगे लगबह कि यसा है बीस-प्चीस किज व्योमेटर बाई को राइड करने के बादे इसे रिफ्यूल कराएंगे उसके बाद कल्कुलेट करके देखेंगे कि जो बाइक आपको कितना माइले देती है तो guys finally आप लोग यहाँ पर देख पा रहा है कि 93 km अब मैंने इस बाइक को लगबग चला लिया है तो जब मैंने स्टाइड किया था तो वो 73 km चली थी अभी 93 km चला था लगबग मैंने इस बाइक को बीस किलो मेटर राइड किया है जिसमें city, highway और 50, 40, 60, 70 तक की speed तक मैंने इस बाइक को ride किया है अब देखते हैं आगे कहीं के पेट्रोल टंकी वो दिख रहा है वहाँ पे चलते हैं उसके बाद इसको refuel कराते हैं और देखते हैं कि refuel कराने के बाद कितना इसमें fuel आया है उसके बाद उसको calculate करके हम आपको display पर दिखा देंगे कि यह जो buy के न है क्या उतना mileage दे रही है जितना company claim कर रही है या फिर उससे ज़्यादा भी दे रही है और एक चीज आप clear हो जिएगा कि हम premium rider के साथ ride कर रहे हैं single rider के साथ ride नहीं कर रहे हैं इफेक्ट पड़ता है mileage पे हम तो चलिए आप देख सकते हैं सामने Indian oil promotion नहीं है बाई उसके लिए आप लोग मत नाम पड़ा है मैंने promotion वगरा नहीं कर रहे हैं इंडियन oil का और आप हम यहाँ पर आ चुके हैं इसका फ्यूमेटर कर लिया है और हम आपको चले सबसे पहले करने के बाद के कहते हैं इसमें आपको दिखाते हैं कि मैंने कितना इसमें रिफ्यूल कर आया है तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो चले हम आपको इसका डिस्पे पर ही दिखा देते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहा है कि 0.34 मैंने पेट्रोल डलाया है 21 किलोमेटर करने में तो अब हम आपको चले कलकुलेट करके दि आपको आपको आराम से देखने को देखने को देगी तो गाइस इस बाइक का जो माइलेज कंपनी क्लेम कर रहे हैं और वह एक्जक्ट माइलेज भी है पिलें राइडर के साथ अब आप लोग बताना कि जो एक्स्ट्री 125 आर जो है न माइलेज भी अच्छा दे रही है लुक भी अच्छा दे रही है तो क्या आप लोग इस बाइक के साथ जाना पसंद करेंगे नीचे कमने करके जरू बताईएगा और अगर आप लोगो वीडियो चले कि हालफुल पारत